नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray आजकल ऐसे ढुलकते जा रहे हैं कि लगता है कि वो धीरे धीरे कांग्रेसी बन जाएंगे। यानी ऐसा लगने लगा है कि शिवसेना का अब कांग्रेस में विलय ही होने वाला है। सरकार बनाना, सहयोग लेना एक अलग बात है, लेकिन सरकार बनाने के बाद इस तरह सहयोगी पार्टी के कदमों में गिर जाना ये दूसरी बात है, क्योंकि इस बात से आपके सीएम की गरिमा तो खत्म होती ही है और साथ-साथ आपकी पार्टी के अंदर भी एक विद्रोह जैसा हो जाता है, और वैसा ही कोई शिवसेना में हो रहा है। शिवसेना ने ऐसी बातें करी है कुछ पिछले कुछ समय से जिससे लगने लगा है कि शिवसेना अब कांग्रेस के खेमे में ही नहीं गई है, बल्कि कांग्रेस में ही चली गई है। सबसे बड़ी चीज होती है किसी भी पार्टी का मुखपत्र जो होता है, मुखपत्र यानी कि उसके एजेंडे को बताने वाला एक अखबार, और वो अखबार जब किसी ऐसी पार्टी के लिए बात करने लगे जिसका वो हमेशा से विरोध करते रहा है, तो ऐसी स्थिति में ऐसा लगने लगता है कि ये पार्टी पूरी तरह से दूसरे पार्टी की चंगुल में चली गई है। और शिवसेना के साथ ऐसा ही हो रहा है। शिवसेना लगातार अब सामना में कांग्रेस की जी हुजूरी करते हुए नजर आ रही है। पिछले कुछ समय पहले शिवसेना ने जब झारखंड में चुनाव हुआ था तो ऐसी ही बात कही थी सामना में। सामना में उस समय लिखा गया कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस मुक्त भारत की बात कर रही थी, अब धीरे-धीरे भारत कांग्रेस की जगह भाजपा मुक्त होती जा रही है। इसका मतलब था कि एक सरकार एक जगह बीजेपी को अगर बहुमत नहीं मिला तो उसके बाद ऐसी बातें कही जाने लगी, और बीजेपी को बहुमत वहां नहीं मिला था लेकिन लोगों का समर्थन मिला था और बीजेपी वहां पर सबसे ज्यादा वोट पाने वाली पार्टी थी। फिर भी शिवसेना प्रमुख का जो वो बयान था, बयान यानी कि सामना में जो छपता है वो शिवसेना का एजेंडा होता है, लेकिन शिवसेना बेसिकली शिवसेना का जो एजेंडा, शिवसेना के जो बातें होती है वो ठाकरे परिवार की बातें होती है। और आज की बात नहीं है ये, जब से शिवसेना शुरू हुआ है तो उसी समय से पहले बाला साहेब ठाकरे की बात होती थी, अब उद्धव ठाकरे की बात हो रही है। तो जो उसमें छपता है वो शिवसेना प्रमुख के बयान के तौर पर छापा जाता है। उसको लगता है कि उद्धव ठाकरे बोल रहे हैं, और उद्धव ठाकरे ने उस समय ऐसी बातें कही और अब फिर से शिव Shiv sena के उस मुखपत्र में एक बात छपी है, उसमें सोनिया गांधी के दृष्टिकोण की बात की गई है कि सोनिया गांधी का दृष्टिकोण इतना बड़ा है जिसके कारण हम यहां सरकार बना पाए। सोनिया गांधी के जी हुजूरी में उसमें मतलब कसीदे गढ़े गए हैं। तो ऐसी बातें जो हो रही है उससे Shiv sena के जो सांसद हैं वो परेशान हो रहे हैं। ये बदलता हुआ जो उद्धव ठाकरे का रवैया है, उससे पहले भी Shiv sena के सांसदों में खलबली मची हुई थी, क्योंकि उन्हें जमीन पर काम करना पड़ता है। इसके लिए हम आपको एक उदाहरण देते हैं, एक दो सांसदों का उदाहरण है जिससे यह पता चलेगा कि किस तरह से Shiv sena के अंदर बगावत की चिंगारी फूटने लगी है और कभी भी बगावत हो सकता है। कुछ समय पहले की घटना है जब सीएए के विरोध में प्रदर्शन हो रहा था। उस समय पूरे महाराष्ट्र में नागरिकता संशोधन कानून को लेकर प्रदर्शन किए जा रहे थे, तो वहीं पर कुछ लोग जो इसके समर्थन में थे उन्होंने भी अपना प्रदर्शन विरोध करना शुरू किया उन लोगों का जो इसके खिलाफ थे। और उसमें ऐसे ही कई लोग थे जो Shiv sena के लिए भी काम करते, यानी Shiv sena के कार्यकर्ता भी किसी न किसी स्तर पर उसके समर्थन में, नागरिकता कानून के समर्थन में प्रदर्शन कर रहे थे। उन लोगों का को जता रहे थे कि आप ही एक अकेले नहीं हो इस देश में जो इसका विरोध करने वाले हैं, हमारे पास भी ऐसे लोग हैं जो हमारा इस कानून का समर्थन करते हैं। और उसी समय एक चिट्ठी जो खत थी वो चिट्ठी लीक हुई और वो चिट, उस चिट्ठी में लिखा हुआ था कि हम आपके प्रदर्शन में भाग, भाग नहीं ले पाए हैं, इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं क्योंकि हम दूसरे मीटिंग में बिजी थे। और ये जो चिट्ठी थी वो था Shiv sena के एक सांसद हेमंत पाटिल का। हिंगोली के सांसद हेमंत पाटिल ने अपने लोगों को ये बताया था कि हम नागरिकता संशोधन कानून के पूरी तरह समर्थन में हैं और जो Shiv sena का जो स्टैंड जो बदल रहा है, Shiv sena यानी उद्धव ठाकरे का, Shiv sena सिर्फ उद्धव ठाकरे नहीं है लेकिन वो प्रमुख हैं, इसलिए उनके स्टैंड बदलते ही पूरे Shiv sena के स्टैंड बदलने की बात हो जाती है। तो उन्होंने लिखा था कि ये Shiv sena के स्टैंड जो बदल रहा था उससे वो प्रभावित नहीं थे और उनको लगता था कि हम अपने लोगों को, अपने वोटर को क्या जवाब देंगे बाद में, और इसके लिए उन्होंने ये अपोलॉजी लिखी थी और वो चिट्ठी बाद में लीक हो गई, बाद में एक कंट्रोवर्सी हुआ, लेकिन फिर भी ये बात सामने आई कि Shiv sena के उस बदलते स्टैंड से उनके सांसद जो है खुश नहीं हैं। उद्धव ठाकरे चाहे जितनी बड़ी बड़ी डींगे हाँक लें, जितनी बड़ी बड़ी बातें कर लें, और राहुल गांधी के ट्वीट के बाद अपना पूरा स्टैंड जिस तरह से उन्होंने नागरिकता संशोधन बिल के समय जब ये बिल Lok Sabha में पारित हो गया था और Rajya Sabha में जाना था और Lok Sabha में जब इन्होंने समर्थन दिया था तो राहुल गांधी ने एक ट्वीट करके इनको बताया था कि हमारे साथ रहना है तो आपको हमारे एजेंडे के साथ चलना होगा, नहीं तो फिर हम आपको सहयोग नहीं देंगे। उसके बाद उद्धव ठाकरे का सुर बदल गया था और उन्होंने Rajya Sabha में आधार बना दिया कि हम अगर हमारे सवालों का जवाब सरकार नहीं देती है तो हम उसका समर्थन नहीं करेंगे Rajya Sabha में। और Rajya Sabha में इन्होंने वॉकआउट किया था, इसके सांसदों ने वॉकआउट किया था। और वॉकआउट करना भी एक तरह से परोक्ष रूप से समर्थन करना होता है, लेकिन वो दोनों तरफ रहना चाहते थे क्योंकि वो कांग्रेस का डर उनके पास था और उनकी तलवार कांग्रेस की लटकी हुई थी उनके गर्दन के ऊपर। तो उस समय जो बदल रहा था स्टैंड, उसके बावजूद इनके सांसद जो हैं वो अपने वोटरों से ये वादा कर रहे हैं, बता रहे हैं कि भाई हमारा एजेंडा हिंदुत्व का एजेंडा है और इससे हिंदू धर्म के उन शरणार्थियों को, वो शरणार्थी जो किसी न किसी तरह से प्रताड़ित होके पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से भारत शरण लेने के लिए आए हैं, उन लोगों को हम समर्थन दे रहे हैं और हमारा एजेंडा साफ है। इसी तरह की एक बात पहले भी आई थी। उससे पहले जब Uddhav Thackeray कांग्रेस के साथ गठबंधन करने के लिए तैयारी कर रहे थे और दोनों के बीच बिल्कुल सहमति बन गई थी, तो उस समय भी एक सांसद ने ऐसी ही बात कही थी और उन्होंने कहा था कि हमारी पार्टी जो Shiv sena है उसका एजेंडा हमेशा हिंदुत्व का रहेगा और हिंदुत्व के एजेंडे पर ही ये पार्टी खड़ी हुई है। और वो सांसद जो थे वो थे कृपाल बालाजी तुमाने। कृपाल बालाजी तुमाने नागपुर के पास रामटेक के सांसद हैं और उन्होंने उस समय ऐसी बड़ी बातें कह दी थी जिससे सियासी गलियारों में यह बात तेज हो गई थी कि अब Shiv sena में बगावत होने वाला है और ये बगावत हो रहा है। अब तुमाने साहब क्यों ना ऐसा बोलें, इसके पीछे भी एक कारण है। वो वहां से कांग्रेस के एक बड़े नेता मुकुल वासनिक को हरा के आए हैं और वो हमेशा कांग्रेस के परिवारवाद यानी सोनिया गांधी, राहुल गांधी के परिवारवाद की राजनीति का विरोध करते आए हैं, कांग्रेस के एजेंडे को गलत बताते आए हैं, उनके तथाकथित सेकुलरिज्म का विरोध करते आए हैं और आज कांग्रेस के साथ ही Shiv sena प्रमुख ऐसे बैठे हुए हैं और उनकी नीतियों के ऐसी सराहना कर रहे हैं जिससे ये लोग अनकंफर्टेबल हो गए हैं। इनको लोगों के पास जाना है वोट लेने के लिए, इसीलिए उन, इन लोगों ने, इन सांसदों ने अपने अपने क्षेत्र में किसी न किसी स्तर पर उसी विचारधारा के साथ चलने का निर्णय लिया है जिस विचारधारा के साथ ये पहले चल रहे थे। और ऐसी स्थितियों में Shiv sena प्रमुख जिस तरह से कांग्रेस के साथ चल रहे हैं, कांग्रेस के होते जा रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि अब वो कांग्रेस में अपनी पार्टी का विलय ही करने वाले हैं, तो ऐसे में उनके सांसद हैं जो परेशान हो गए हैं। ये दो उदाहरण मैंने दिया, ये दो उदाहरण उन नेताओं का है जिनके अंदर करेज है, जो ये बोलने का साहस कर सकते हैं, जो बताने का साहस कर सकते हैं। सबके अंदर ये करेज नहीं होता है। कुछ लोग इन लोगों के खेमे में हैं जो खुल के बोल नहीं सकते, लेकिन उनके अंदर भी खिचड़ी पक रही है। उनको वो समय का इंतजार करते हैं कि जब ऐसा समय आएगा, अनुकूल समय आएगा और हमें पार्टी से अलग होके भी अपनी स्थिति बनाए रखने की उम्मीद होगी, संभावनाएं होगी, तो उस समय हम फिर ये दिखाएंगे कि उद्धव ठाकरे ने जो किया वो गलत किया था और आज जो कर रहे हैं उससे भी बड़ी गलती कर रहे हैं। अगर वो सरकार चलाने के लिए सहयोग लिए हैं तो उन सहयोग के साथ अपनी सरकार चलाएं। वहां पर महाराष्ट्र में शिवसेना की सरकार जो है उसके सरकार के साथ चलें, थोड़े बहुत कांग्रेस के सहयोग लेने का उनको अदा करते रहें, लेकिन फिर भी अगर उसके साथ साथ ये राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस के एजेंडे के जाल में फंस जाते हैं और कांग्रेस और सोनिया गांधी के साथ चलने लगते हैं, उन्हीं के सराहना करते नजर आते हैं, तो ऐसी स्थिति में इन सांसदों का, उनके विधायकों का पूरा राजनीतिक भविष्य जो है अधर में लटक जाएगा। क्योंकि ये लोग जमीन पर जब जाएंगे तो वहां इनसे सवाल पूछा जाएगा कि भाई आपका विचार क्या है, जिस विचार के आधार पर आपने पार्टी बनाई, जिस विचार को लोगों ने समर्थन दिया, वो विचार अब है कहां, आप किस विचारधारा के साथ चल रहे हैं? क्योंकि इतने सालों तक आप जिस पार्टी के विचारधारा से लड़ते हुए हमारे साथ आए, जिसके आधार पर हमने आपको समर्थन दिया, वो तो अब खत्म हो चुका है। आप विरोधी खेमे में चले गए हैं, जिसके साथ आप लड़ रहे थे आप उसी के साथ चले गए हैं। तो ये ज्यादा दिन तक चलने वाला नहीं है और अगर चलता है तो फिर शिवसेना के अंदर इतनी पार्टियां बनेगी, इतने टुकड़े होंगे कि फिर शिवसेना सिर्फ दिखाने के लिए रह जाएगी। क्योंकि ऐसे असमान गठबंधन किसी भी और जगह पर भी बहुत ज़्यादा दिनों तक चलता नहीं है। आप यूपी का उदाहरण ले लें, जब बसपा और सपा एक साथ आए Lok Sabha चुनाव में, लेकिन चुनाव के बाद तत्काल बाद ही मायावती ने बता दिया कि हम इनके साथ ज़्यादा दिनों तक रह नहीं सकते। दोनों का आधार अलग-अलग, दोनों का रास्ता अलग-अलग हो गया। और ऐसे रास्ते अलग नहीं होते तो दूसरी पार्टी, जो भी एक पार्टी है जो दूसरे को निगल लेती है, और ऐसे ही षड्यंत्र, ऐसे ही कॉन्स्पिरेसी महाराष्ट्र में कांग्रेस कर रही है। कांग्रेस धीरे धीरे धमकी दे दे के शिवसेना के पूरे एजेंडे को निगल जा रही है और शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे अपनी कुर्सी बचाने के लिए ऐसे हो गए हैं, इतने कुर्सी के मोह में इतने अंधे हो गए हैं कि उनको पता ही नहीं चल रहा है कि हम धीरे धीरे कैसे शिवसेना को कांग्रेसी सेना बनाते जा रहे हैं, शिव सैनिकों को कांग्रेस के कार्यकर्ता बनाते जा रहे हैं, जो हमारे इर्द गिर्द लोग हैं उनको अब कांग्रेस के एजेंडे पे चलना सिखा रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में उसके, उनके सांसद, उनके विधायक बहुत परेशान हैं और वो कभी भी इनके रवैये से नाराज होके एक अलग गुट बना सकते हैं। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।